Hello my dear students and I hope कि Cursive Writing Part-1 के ज़रिए uh, आप लेटर्स को प्रॉपरली बनाना और उन्हें अच्छी तरह लिखना सीख चुके होंगे। लेकिन अगर अभी भी आपको लेटर्स बनाने में प्रॉब्लम जा रही है, बैलेंस नहीं आ रहा, तो प्लीज़ आप पार्ट 1 को फिर से देखें। और जो बच्चे पार्ट 1 नहीं देख पाए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। अब पार्ट 2 में आज मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से लेटर्स को ज्वाइन करके वर्ड्स एंड सेंटेंसेस बनाए जाते हैं। लेकिन ध्यान रहे, वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को एंड तक देखें, वरना आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं Cursive Writing Part-2। चलिए अब मैं आपको लेटर्स ज्वाइन करना सिखाता हूँ। देखिए लेटर्स दो तरीके से ज्वाइन किए जाते हैं। जिन ले-, जिन लेटर्स के हुक नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं, ए सी डी ई जी, देखिए नीचे से ऊपर की तरफ जिनके जाते हैं इनका तरीका अलग होता है। और जिन लेटर्स के हुक कर्व शेप में होते हैं जैसे B F V W B, तो इनका ज्वाइन करने का तरीका अलग होता है। अब सवाल उठता है लेटर्स को ज्वाइन कैसे करना है, तो चलिए बताता हूँ। तो देखिए दो या दो से अधिक लेटर को ज्वाइन करने के लिए सिंपली आप कोई लेटर बना लीजिए, वो लेटर जहाँ पर एंड होता है तो उसके एंडिंग पॉइंट पर अपना पेंसिल रखिए और वहीं से नेक्स्ट लेटर बनाना स्टार्ट कीजिए। जैसे देखिए मैं इस ए से ए को कनेक्ट करता हूँ, ये देखिए मैंने एक कैप बनाया और यहीं से जिस तरीके से हम ए बनाते बिल्कुल सेम ए बना दिया और ये देखिए ए से ए कनेक्ट हो गया। अब देखिए मान लो सी से मुझे ई को कनेक्ट करना है, तो सबसे पहले मैं सी को पूरा बनाऊंगा और सी जहां पर एंड हो रहा है यहीं से, यहीं से मैं ई को बनाना कंटिन्यू चालू करता हूं। ये देखिए सी से ये ई कनेक्ट हो गया। अब देखिए डी से मैं आई को कनेक्ट करता हूं, तो सबसे पहले अपन डी बना लें और डी जहां पर एंड होता है वहीं से सिंपली हम आई को कनेक्ट कर देंगे इस तरीके से। देखिए अब ये ई है, ई जहां पर एंड हो रहा है यहीं से हम ओ को कनेक्ट करेंगे। तो देखिए ये ई यहाँ एंड हो रहा है, यहाँ से मैंने कैप टाइप से बनाया और जिस तरीके से हम ओ बनाते हैं अपने ओ बना लिया मैंने, ये देखिए तो ये ओ हो गया। अब मान लो जी से यू को कनेक्ट करना है, तो जी से यू को कनेक्ट करने के लिए पहले जी बना लें आप, और जी जहाँ पर एंड हो रहा है वहीं से हम यू को कनेक्ट कर दें। तो देखिए ए ई आई ओ यू पांचों वॉवेल आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं कर्व शेप में ज्वाइन करना बताता हूँ। कुछ बच्चों को प्रॉब्लम होती है कर्व शेप में, लेकिन कुछ नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो चलिए बी से मैं ए को कनेक्ट करता हूँ। तो सिंपली आप पहले बी बना लीजिए इस तरीके से। बी बनाने के बाद जहाँ पर बी एंड हो रहा है यहीं से मैं ए बनाऊंगा। देखिए बी के हुक से मैंने ए बनाना स्टार्ट किया, तो ये देखिए बी ए।
अभी मान लो ये एफ है, एफ जहाँ पर एंड हो रहा है, एफ का हुक, इसी एफ के हुक को, हुक से मैं ये देखिए मैंने ई बना दिया। अब देखिए ये वी है, वी से वी का हुक यहाँ पर एंड हो रहा है, यहीं से हम सिंपली आई बना देंगे। ये देखिए तो वी आई हो गया। और ये डब्ल्यू का हुक यहाँ एंड हो रहा है, तो जहाँ एंड हो रहा है उसी पॉइंट से हम ये देखिए ज्वाइन करके मैंने ओ बनाया, ये देखिए। और ये बी, बी से मैं यू को कनेक्ट करके बता रहा हूँ कि बी का हुक यहाँ एंड हुआ है, यहीं पे पेंसिल का पॉइंट रख के यहीं से हम ये देखिए सिंपली यू बना देंगे। और अब आपको हर वर्ड की दो दो लाइन प्रैक्टिस करनी है और जल्दबाजी बिल्कुल ना करें और जितना हो सके सुंदर लिखने की कोशिश करें। तो चलिए अब हम स्टेप टू में छोटे-छोटे वर्ड्स बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं ए का यूज़ करता हूँ, A N N M A N man, B A T bat, okay, और बी ए जी बैग। देखिए इसमें नीचे से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और ऊपर कर्व हुक से भी ज्वाइन करना मैं बता रहा हूँ, इसलिए ये वर्ड, इन वर्ड्स की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप लोग। अब अगला वर्ड है हमारा E N N T E N ten, P E T pet, B E G bag, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा आई का use, I N in, W I N win, okay, H I T hit, S I T sit. अब नेक्स्ट लेटर है हमारा O N on, S O N sun, D O do, N O T not. आप गौर से देखिए ये कर्व शेप वाले हो किस तरीके से जोड़ना है, और जो नीचे से जा रहे हैं नीचे से ऊपर की तरफ, और ये कर्व शेप किस तरीके से जोड़ेंगे। मैंने ए ई आई ओ यू पांचों वॉवेल से मैं आपको बताऊंगा जोड़ के। अब देखिए लास्ट यू, जैसे U N un, S U N sun, R U N run, F U N fun. Okay, चलिए मैं आपको कुछ स्पेशल वर्ड्स बताता हूँ जिनको ज्वाइन करने में बच्चों को अक्सर दिक्कत आती है। तो वो वर्ड्स हैं जैसे एफ से आर को कनेक्ट करना। देखिए ये एफ हमने बनाया और एफ के हुक से, इसी हुक से हम आर को कनेक्ट कर लेंगे। देखिए एफ आर, ये Y fry, B R O bro. उसी प्रकार डब्लू से आर को जोड़ने में भी बच्चों को दिक्कत होती है। देखिए ये डब्लू, ये डब्लू बनाया हमने और यहीं से हम आर का शेप दे देंगे। ये देखिए W R I T E right. Okay, अब देखिए बी से ई को जोड़ना, जैसे बी है ये, बी के हुक से हम ये ई को कनेक्ट करेंगे, बी डबल ई बी, और एफ से एफ, ये ई, ये एक बार और ई, एफ डबल ई फी। तो ये कुछ स्पेशल वर्ड्स है, बस ध्यान रखिएगा कि आपको जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करना है। और ये जो स्टेप टू में आपने जो, जो वर्ड्स सीखे हैं इन वर्ड्स को दस-दस बार लिखकर प्रैक्टिस करनी है। स्पीड की फिक्र चिंता बिल्कुल ना करें, लिखते लिखते आपकी स्पीड खुद इम्प्रूव हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको सेंटेंस बनाना सिखाता हूँ। देखिए ज़्यादातर वर्क जो है राइटिंग वर्क वो स्मॉल लेटर्स में होता है, इसलिए आप स्मॉल लेटर्स की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। और कैपिटल अल्फ़ाबेट मैं वीडियो के एंड में बता दूंगा। तो चलिए हमारा पहला सेंटेंस है डोंट कॉपी अदर्स। देखिए आप बिल्कुल जमा जमा कर लिखें, ज़रा भी जल्दबाजी ना करें और स्पीड की चिंता बिल्कुल ना करें। Sentence number two, health is wealth. ध्यान से देखिएगा मैं किस तरीके से जोड़ रहा हूँ, आपको भी बिल्कुल उसी पैटर्न से जोड़ना है।
Health is wealth. Okay, number three, T R U T H, truth. I S is, truth is bitter, B I double T E R, bitter, truth is bitter. Okay, number four sentence है G I V E, give up, give up, B A D, bad habits, H A double B I T S, habits, give up bad habits. चलिए एक सेंटेंस और ले लेते हैं। All are not alike, A L I K E, all are not alike. तो अब हर सेंटेंस की आपको पाँच पाँच पा-, मतलब हर सेंटेंस को आपको पाँच पाँच बार लिखना है। और अब बारी है step three means capital alphabet की। ओके, तो चलिए ध्यान से देखिए किस तरीके से कैपिटल अल्फ़ाबेट बनता है। तो ये देखिए ए, ये बी और ये सी, ये डी, ई, ये एफ और ये जी, ये एच, ये आई, ये जे, के, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W X Y और ये जेड। तो ये था हमारा कैपिटल अल्फ़ाबेट। अब बहुत ख़ास बात मैं आपको बता दूं कि इस कैपिटल अल्फ़ाबेट में 26 लेटर होते हैं, जिनमें कि 20 20 लेटर्स से आपका ज्वाइन करना, जोड़ना पॉसिबल है। जैसे A N D and, G O D god, C A T cat, S H I P ship, E A T eat या L I O N lion. Okay, तो ये 20 लेटर्स से जोड़ना पॉसिबल है, लेकिन 6 लेटर्स, ये देखिए, ये 6 letters B D N P V W, ये 6 लेटर्स ऐसे होते हैं जिनको आप गलती से भी जोड़ने की कोशिश ना करें, वरना सब गड़बड़ हो जाएगा। जैसे देखिए, मान लो हम बी से जोड़ने की कोशिश करेंगे तो जैसे बी ए टी, ये देखिए ये बहुत ही इररिलेवेंट हो गया। या डी से कोई वर्ड बनाने की कोशिश करेंगे, डी ओ जी, देखिए ये ऊपर चला गया, ये गड़बड़ हो गया। या मान लो ये एन ओ, ये गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इनका हुक जो होता है ये ऊपर की तरफ आता है, ये ऊपर, ये देखिए अंदर या ऊपर की तरफ आता है। हाँ, डब्लू से आप एच को जोड़ सकते हैं। ये देखिए W H A T what, W H Y Y, W H O who. लेकिन B D N P V W इन लेटर्स से आप गलती से भी जोड़ने की कोशिश ना करें। और आप, आपको लिखना है तो आप अलग से लिखें, करीब से, जैसे B A T bat, D O G dog, N O T not, ये P A double R O T parrot, ठीक है, ये सॉरी ये V I M vim, W A R war. Okay, अलग से लिखें आप, इसको कनेक्ट करने की कोशिश ना करें, सिर्फ डब्ल्यू से एच को आप जोड़ सकते हैं। Thank you. तो my dear student, कैसा लगा आज का वीडियो? और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बहुत जल्द आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ, एक मज़ेदार टॉपिक के साथ, एक नॉलेजेबल टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। Good bye.